आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम दोस्तों Dhannipur mosque project की बात करेंगे। 26 जनवरी से इसका शुभारंभ हो गया है Ayodhya में, बिल्कुल। तो हम देखेंगे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। Test Series आ रही है, आईबी के एडमिट कार्ड आ चुके हैं, बहुत ही अट्रैक्टिव ऑफर्स हैं, आप जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तबीयत ठीक नहीं है तो मैं मैंने अभी इंस्टा पे जब पिक डाली थी तो काफ़ी बच्चे बोल रहे थे रेड वेलवेट खाते हुए सर पिक डाल रहे हो और आपकी तबीयत सही नहीं है। है यार ठीक है, थोड़ा बहुत चलता है, थोड़ा घूम लिया तो अब थो-, थोड़ी तबीयत सही होगी। 90% मैं ऑलरेडी रिकवर हो चुका हूँ। देखो Dhannipur mosque project की बात करें तो इसमें क्या क्या है। हॉस्पिटल है, म्यूजियम है, लाइब्रेरी है, कम्युनिटी किचन है, Indo Islamic cultural research centre है, पब्लिकेशन हाउस है और एक मस्जिद है। 26 जनवरी को, क्योंकि आर्टिकल है 26 जनवरी का इंडिया टुडे का, हालांकि अभी तक मैंने पूरी न्यूज फॉलो की। आपको बता दूं कि अभी, अभी हाईकोर्ट ने, देखिए दो जो बहनें हैं वो पहुंच गई थी कि जो ओनरशिप, मतलब ये जो mosque की ओनरशिप, इसमें विवाद है, मतलब ये इनकी नहीं है, ठीक है। तो यहां पे फिलहाल हमने ये देखा कि हाईकोर्ट, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनकी पिटिशंस को डिसमिस कर दिया कि ओनरशिप की कोई बात ही नहीं है। मतलब कहने का मतलब ये कि 26 जनवरी से जो शिलान्यास हुआ है, अब जो काम है mosque का वो साथ साथ चलेगा। क्या बहुत बेहतरीन बात है। इधर मंदिर बन रहा है, ram mandir बन रहा है और इधर मस्जिद बन रहा है, बहुत अच्छी बात है। यह है भाईचारे का प्रतीक। ram mandir की बात करें दोस्तों, ram janmabhoomi की बात करें तो इस पर मैंने कई बार लेक्चर भी लिए। अभी एक सीरीज आई है, मैं उस सीरीज को आपको रिकमेंड करूंगा, आप उसको जरूर देखिएगा। The legend of Hanuman animated series है। रामायण तो है ही हमारी, और एक एनिमेटेड रामायण है, हम लोग बचपन में बहुत ज्यादा देखते थे, हमेशा अभी भी आती है, दिवाली पे भी आती थी। उसके भजन बहुत फेमस थे, बहुत ही, आज भी बहुत ही शानदार भजन, जननी में रामदूत हनुमान, पंचवटी मन भावन उप-, उपवन। लेकिन अभी एक सीरीज आई है the legend of Hanuman, Hotstar की है, 15 एपिसोड्स हैं, रामायण की पूरी स्टोरी है और हनुमान जी का उसमें क्या रोल है। मैं तो वैसे हनुमान भक्त हूं, तो वो इतनी बेहतरीन सीरीज बनाई है, इतनी बेहतरीन सीरीज बनाई है, गजब का एक तो एनिमेशन है, बहुत ही बेहतरीन एनिमेशन है, और मेरे ख्याल में वो सीरीज आपको जरूर देखनी चाहिए। ये मेरी तरफ से आपको रिकमेंडेशन रहेगी। मैं डूब गया था उस सीरीज में। जब जब भगवान राम, भगवान राम की अगर टीचिंग्स को आपको समझनी है, राम भगवान, भगवान राम की बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं लोग, लेकिन क्या हम उनको फॉलो करते हैं? बिल्कुल भी नहीं। जब जब उनकी बातें, जब लक्ष्मण, जब हनुमान जी बोलते हैं लक्ष्मण से कि भगवान राम जो है वो एक राक्षस को भी छोड़ देते हैं, उनको भी बख्श देते हैं, तो जब भगवान, जब हनुमान, अ, ब-, लक्ष्मण से बोलते हैं कि, अ, इन्होंने तो राक्षस को भी ब-, बख्श दिया, समझ में नहीं आया, तो लक्ष्मण जो विवरण देते हैं भगवान राम का, कि करोड़ों में एक है राम, हम सबसे उनका नजरिया अलग है, आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। जब जब भगवान राम की टीचिंग्स, जब जब भगवान राम के कैरेक्टर का विवरण होता है, मर्यादा पुरुषोत्तम उनको ऐसे ही नहीं बोला जाता, लेकिन पुरुषोत्तम से पहले मर्यादा लगा है, यह ध्यान रखिएगा। लॉ एंड ऑर्डर की जब भी हम बात करते हैं ना, तो हम भगवान राम को हमेशा देखते हैं, वो एक आइडियल, एक उत्तम पुरुष है। तो जब जब उनके कैरेक्टर का डिफ, डिफाइन, मतलब जब डिफाइन करते हैं तो आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, कसम से बता रहा हूं। तो अगर आपको भगवान राम को समझना है, आप जरूर, वो शानदार सीरीज है विद जबरदस्त एनिमेशन, और हनुमान तो है ही। जय श्री राम, जय बजरंग बली। तो Dhannipur mosque project का, जिसमें hospital, museum, library, community kitchen सब है, ये 26 जनवरी से शुरू हो गया है। मस्जिद Ayodhya में बनाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया था ना ram janmabhoomi का, तो उसमें कुछ 5 एकड़ जो जमीन थी वो आपके सुन्नी वक्फ वक्फ बोर्ड को दी थी, वहां पे अब मस्जिद बनेगा। अब इससे पहले हम आगे बढ़े, 13,100 सब्सक्राइबर है, ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। IICF Indo Islamic Cultural Foundation ने यह बोला है कि 26 जनवरी को, देखिए सब हो चुका है, आपको बता दूं कि ये सब हो चुका है। 26 जनवरी को सेरेमनी हुई, ट्री सैपलिंग प्लांटेशन ड्राइव की गई। नेशनल, भाई 26 जनवरी हमारा संविधान इस दिन बना था, तो हमारा तिरंगा जो है वो लहराया और प्रोजेक्ट की शुरुआत हो गई। यह भी डिसाइड किया गया कि धन्नीपुर, आपको बता दूं धन्नीपुर डिस्ट्रिक्ट है Ayodhya में, अरे सॉरी Ayodhya में धन्नीपुर एक गांव है, मतलब Ayodhya डिस्ट्रिक्ट है, धन्नीपुर एक गांव है। तो जो रिपब्लिक डे है that will be celebrated with the start of the Dhannipur mosque project, जिसमें hospital, museum, library, community kitchen, Indo Islamic cultural research centre, everything, publication house, mosque, ये सब होगा। आगे देखते हैं, सुबह 8:30 बजे से कार्यक्रम शुरू हुआ, हमारे राष्ट्रीय ध्वज को फहराया गया, प्लांटेशन ऑफ ट्रीज, ये बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा जेस्चर है। क्लाइमेट चेंज का भी ख्याल रख रहे हैं। अभी मैंने आपको एक लेक्चर, मतलब अभी मैंने एक आपको एक लेक्चर लिया था कि किस तरीके से हम जो अपना मोबाइल फोन, लैपटॉप, जो नेट यूज कर रहे हैं, हम कैसे क्लाइमेट को बर्बाद कर रहे हैं। आप जब अपना नेट यूज करते हो तो उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी लग रही है, वो इलेक्ट्रिसिटी यानी कार्बन से, तो कार्बन फुटप्रिंट हमारा भयानक तरीके से जनरेट हो रहा है। वो बहुत बेहतरीन लेक्चर आप जरूर देखिएगा। तो plantation of tree saplings by the chief trustee and the member of trustees of the IICF, सब जगह से क्लियरेंस लिया। और आईआईसीएफ के जो प्रेसिडेंट है जुफार अहमद फारूकी और बाकी जितने भी नॉट ट्रस्टी थे उन सब ने इस मीटिंग को अटेंड किया, जो वर्चुअल मीट थी इसको अटेंड किया। ये सब कार्यक्रम हो गया और यहां पे फॉर्मल बिगिनिंग जो है वो हो गई, प्रोजेक्ट को फाइनली स्टार्ट कर दिया गया है।
ram mandir तो बन ही रहा है, ram mandir पे मैंने लेक्चर लिया है, मैंने भी कुछ डोनेशन दी और भगवान राम पे ये मंदिर बन रहा है, प्लस ये काफी भव्य बन रहा है और हमारा भी प्रोजेक्ट शुरू हो गया है और यहाँ पे mosque का भी प्रोजेक्ट शुरू हो गया है। तो आप देख लीजिए सब कुछ अच्छे से हो रहा है, सब कुछ भाईचारे से हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो जो फोकस है, कम्युनिटी सर्विस देनी है एरिया में, क्लाइमेट चेंज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, to create awareness on climate change. भाई जब ट्री सैपलिंग बन रहा है और जिस तरीके से मस्जिद को बनाया जा रहा है, काफी हरा भरा माहौल है, तो एक तरीके से क्लाइमेट चेंज के लिए लोगों को अवेयर किया जाए और मेरे ख्याल में इससे बेहतरीन मौका हो ही नहीं सकता। तो जो फॉर्मल स्टार्ट है प्रोजेक्ट का, it is made by planting tree saplings. और ये जो प्रोजेक्ट है इसमें ग्रीन एरिया भी होगा, पूरी दुनिया भर, दुनिया भर से नायाब जो पेड़ पौधे वो लगाए जाएंगे। अमेज़न रेन फॉरेस्ट हो गया, ऑस्ट्रेलिया, सब जगह से पेड़ पौधे मंगाए जाएंगे। अमेज़न जंगलों में आग लगी थी, अमेज़न जंगल जिसका मैक्सिमम जो पार्ट है ब्राजील में आता है, साउथ अमेरिका में है अमेज़न, एनाकोंडा वहीं पे मिलते हैं ना, लंग्स ऑफ द अर्थ बोला जाता है। अगर अमेज़न में आग लगी तो पूरी दुनिया बर्बाद होगी, और आग लगी, बहुत बुरी तरीके से आग लगी। तो ये सब इसीलिए है, एक ग्रीन एरिया इसीलिए बनाया गया है ताकि लोगों को क्लाइमेट चेंज के बारे में अवेयर किया जा सके। हुसैन ने यह बोला है कि 15,000 स्क्वायर फीट का मस्जिद होगा, Ayodhya के धानीपुर विलेज में इसको बनाया जाएगा। जितना बड़ा babri masjid था उतना ही बड़ा Ayodhya का धानीपुर विलेज में मस्जिद होगा। शेप जो होगा बाकी मस्जिद से बिल्कुल अलग होगा, मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है, थोड़ा पह-, पहले जाना पड़ेगा। इस तरीके से मस्जिद बनाया जाएगा, ये शेप होगा इस तरीके का। तो ये बाकी मस्जिदों से आपने देखा कि बिल्कुल अलग है, और जिस तरीके से काबा शरीफ है मक्का में वैसा ही शेप होगा, शेप होगा। ये chief architect S M Akhtar ने बोला है। उत्तर प्रदेश का sunni central waqf board, they has formed the IICF. जैसे ram janmabhoomi के लिए मंदिर का ट्रस्ट बनाया गया, बहुत टाइम से बना है, वैसे ही यहां पे भी ट्रस्ट बनाया गया ताकि जो मस्जिद है 5 एकड़ के प्लॉट में बनाया जा सके। आपको पता है कि स्टेट गवर्नमेंट ने ये प्लॉट जो है धन्नीपुर में for the construction of mosque ये दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था ना, 9 नवंबर 2019 को फैसला आया फाइनली। राज्य सरकार को बोला कोर्ट ने कि भैया आप इनको दो, आप इनको लैंड दो, तो राज्य सरकार ने दिया। स्टेट गवर्नमेंट ने फा-, 5 एकड़ जो लैंड था धन्नीपुर विलेज सोहवाल तहसील ऑफ Ayodhya, वहां पे एलोकेट किया। ब्लूप्रिंट जो है ये दिस-, 19 दिसंबर को ऑलरेडी अनवील किया जा चुका था। इसके ऊपर लीगल डिस्प्यूट फिर से हो गई थी। दो सिस्टर्स जो हैं वो हाईकोर्ट चली गई थी इलाहाबाद में, ओनरशिप पे सवाल था, लेकिन अभी हाईकोर्ट ने सारी पिटिशंस को डिसमिस कर दिया है, यानी कि मस्जिद भी बनेगा, मंदिर भी बनेगा, और इसमें सबसे बड़ी जीत भारत की होगी। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.